Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे the Rocket Stock की, जो कि पिछले कुछ हफ्तों में ऐसा भागा है कि भी जबरदस्त रैली। लेकिन इस स्टॉक से क्या कुछ हम सीखेंगे और इसी तरीके से एक और स्टॉक क्या ये भी बन सकता है रॉकेट, तो इसको भी समझने की कोशिश करेंगे। प्राइस एक्शन को देखेंगे, रिस्क मैनेजमेंट को देखेंगे, टारगेट जोन्स को समझने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूंगा, आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। और प्राइस एक्शन बहुत ही बेसिक आपके लिए, बस समझना है, देखना है और साथ में प्रैक्टिस करनी है। और प्रैक्टिस के लिए हम आपको बार-बार कहते हैं कि दिन के अंदर जो सबसे टॉप के 50 स्टॉक्स भागे हैं उनको देखिए, उनके 4 टाइम फ्रेम देखिए। तो 4 टाइम फ्रेम जब आप उनके देखते हो तो आपके पास दिन के 200 चार्ट्स हो जाते हैं जो आप देखते हो। फिर उसी तरीके से ये 5 दिन एक्सरसाइज आपकी होगी। फ्राइडे के एंड पे क्या होगा, आपके पास दिन के 50 तो होंगे ही होंगे, वीक के 50 और उठा लीजिए। अगर आपने वो वीक के 50 जो ऑलरेडी इन 5 दिनों के अंदर हैं तो उनको चेंज करके दूसरे 50 उठाइए, समझ रहे हो। तो इस तरीके से अब आपके पास यूनिक, मैं कहूंगा जो स्टॉक्स होंगे वो यूनिक आपके हिसाब से आपको खुद बनाने हैं, वो यूनिक। तो आप देखोगे उनको कि आप एक हफ्ते के अंदर 6 यानी कि छह, आ, तीन सौ स्टॉक्स देखोगे और 1200 चार्ट्स एक हफ्ते के अंदर आप देखोगे। तो कितनी प्रैक्टिस होगी जरा देखिए, monthly, weekly, daily time frame की। चलिए बात करते हैं इस स्टॉक की। देखिए तनेजा एयरस्पेस एविएशन, आप कहोगे यार 262 पे पहुंच गया, 20% का आज फिर आई इसने बना दिया, उधार है नहीं कंपनी के ऊपर। अब मार्केट कैपिटलाइजेशन आपको लग रहा होगा 650 करोड़ पहुंच चुका है तनेजा एयरस्पेस। लेकिन जरा देखिए, अब आपके मन में इसको मैं एंट्री करने को कर रहा होगा, लेकिन अब ये कहां पे है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जोन पे। ये उस जोन पे है जहां पे एंट्री नहीं बल्कि बुकिंग का एरिया है। लेकिन जब अब आप ध्यान से देखना, जब इस स्टॉक में बहुत ही बेहतरीन कंसोलिडेशन करेक्शन चल रही थी तो ये स्टॉक हम अपनी आपके लिए बिल्कुल बहुत ही सटीक टाइम पे लेके आए थे, जो कि ये लेवल था, बहुत ही बेहतरीन टाइम पे। और उसके बाद देखिए मोर देन 100 पॉइंट्स की इसने रैली दे दी है। ऑल्दो अगर आप एक और पार्ट देखिए, इस चार्ट से कुछ और इंपॉर्टेंट चीज आपके सामने शेयर करने को मन किया तो सबसे पहले मैं देखता हूँ, ये चार्ट आप देख रहे होंगे, इस चार्ट में जो राइट में स्केलिंग आपको दिख रही है ये लॉग स्केलिंग है। अब देखिए डिफरेंस देखना, अब आपको लग रहा होगा कि अभी ये 140 150 से भाग के ऐसा लग रहा है कितनी दूर चला गया, मतलब पिछली लेग से भी ज्यादा दूर लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा। लेकिन जब आप बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से चलते हो तो मैं आपको बार बार कहता हूँ आपको लंबा टाइम देखना होता है, तो लॉग स्केलिंग यूज किया कीजिए। उससे क्या होता है कि जो परसेंटेज वाइज है, अगर आप देखोगे परसेंटेज वाइज जो लास्ट इंपल्स है, लास्ट इंपल्स से मेरा मतलब है ये वाला मूव, यानी कि ये 30 से लेके जो 150 तक गया है, यानी कि 5 गुना, उसके हिसाब से ये मूव कुछ नहीं है। ये कितना है, ये तो डबल भी नहीं हुआ अभी, देखिए ये डबल भी नहीं हुआ 170-80 से देखिए। तो ये आप देखोगे तो ये मूव कितना खतरनाक था, उसके हिसाब से कुछ नहीं है। लेकिन जब आप जो है लीनियर चार्ट लगाते हो तो आपको दिख रहा है कि ये बड़ा मूव है, क्योंकि ये रिसेंट वाला मूव है। तो इसलिए हमेशा ये एक लर्निंग आपके लिए और आ गई। बार बार हम बात करते हैं ना, बड़े टाइम फ्रेम में लॉग चार्ट का यूज करते हैं तो ये एक बहुत बढ़िया स्केलिंग होती है। अब आप कहोगे वाह क्या बात है, क्या रैली कर दिया स्टॉक, दिख रहा है ना आपको मन में, आप एंट्री की सोच रहे होंगे अब आप, लेकिन ये देखिए ये स्टॉक जैसे ही भाग रहा था 150 का ये रेंज हमारी रडार में ये स्टॉक था, और इसका एग्जांपल लेके हमने एच एल का एग्जांपल लेके आपको इस स्टॉक को दिखाया था। और साथ के साथ मैं कहूँगा ये देख सकते हो वीडियो जून 12 का ये वीडियो है, अभी एक महीने से थोड़ा सा ऊपर ही हुआ है। और ये टारगेट जोन जो लास्ट टाइम हाई था, ये टारगेट जोन इसका था। और क्लियरली देखिए इस टारगेट जोन को अगर आप देखोगे तो मैं आपको ये कहूँगा कि अब स्टॉक जो है, अब आपके मन में एंट्री की लालसा लग रही होगी, लेकिन हमारे पास देखिए रिस्क बहुत ज़्यादा यहाँ पर हो जाता है। एक मंथली चार्ट है, अब मैं आपको और छोटे टाइम फ्रेम पर अगर दिखाऊं तो क्यों ये स्टॉक रडार में आया था, जैसा मैंने पहले भी आपके सामने चर्चा की थी। एक तो करेक्शन के टाइम पे वॉल्यूम बिल्कुल ही गायब था, जो जिसकी वजह से ये स्टॉक रडार में आया था। जैसे मैं अभी आपको लॉग स्केलिंग हटा के लीनियर स्केलिंग आपको दिखाऊंगा, आप लॉग स्केलिंग से भी इसको देख सकते हो ताकि आप रिलेट कर पाओ चीज़ों को। और मेन मुद्दा जो हमारा था कि क्यों ये स्टॉक जो है पॉजिटिविटी की ओर जा रहा है, क्योंकि ये स्टॉक में एक बहुत ही अच्छी चीज़ जो हमें देखने को मिली थी, ब्रेकआउट हुआ था, ब्रेकआउट के बाद पुल बैक आया था और हम स्टॉक को इन लेवल्स पर आपके लिए लेके आए थे। और आप देख सकते हो कितना परसेंट ये रैली कर चुका है यहाँ से। इसकी रैली के परसेंटेज अगर निकालते हैं तो ये मोर देन, मैं कहूँगा देखिए मोर देन, ये देख सकते हो आप कितना 70% के अराउंड है, मोर देन 70% है। तो कितने दिन लगे इसको यहाँ तक जाने में, दिन नहीं बल्कि हफ्तों की मैं बात करूंगा, 4 से 5 हफ्ते लगे हैं। और जब आपके सामने वीडियो आया था जून 12 वाला वीक, ये वाला वीक है, और उसके बाद देखिए रैली ही रैली। तो ये छोटी छोटी चीजें जरूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीजें। लेकिन हम आज बात करने वाले एक और स्टॉक की, देखिए इसका बेस लेके एक और स्टॉक को देखेंगे जिसका नाम है बजाज इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। 14,000 करोड़ का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन हो गया, वो तो स्मॉल कैप का स्टॉक था, 600 करोड़ का अब गया है मार्केट कैपिटलाइजेशन उसका। उधार कंपनी के ऊपर कुछ है ही नहीं, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़िया है। प्राइस देखिए, ये बजाज का जो इलेक्ट्रिकल का स्टॉक है ना, ये बहुत ही बेहतरीन इस स्टॉक ने अपॉर्चुनिटीज पास्ट में दी है। और मैं अगर कहूँ कि ये स्टॉक ने, ये जब लेवल 400-500 का था, यानी कि जब करेक्शन स्टार्ट खत्म होना स्टार्ट हो रही थी कोविड के बाद, तो ये स्टॉक 300-400 के लेवल पे, बट ये रैली बहुत बेहतरीन दी थी, 4-5 गुना हुआ था। लेकिन जैसे मैं आपको बार बार कहता हूँ कि कभी भी स्टॉक कोई रैली दे देना इतनी बड़ी, तो उसके बाद इंतजार करना पड़ता है। देखिए इंतजार, और कई बार तो लंबा इंतजार करना पड़ता है। तो इसीलिए जो लोग यहाँ पे इन पे 1400-1500 पे उन्होंने बाइंग की होगी, वो देखिए अपने पैसे को उन्होंने पूरा का पूरा 2 साल के आसपास उन्होंने यहाँ पे ब्लॉक रखा है, ऑलमोस्ट ब्लॉक ही है। तो ये सिचुएशन जब ये इतना टाइम तक ब्लॉक रहता है चीज़ें, तो इसीलिए क्योंकि यहाँ पे करेक्शन की रिक्वायरमेंट है, इसलिए मैं आपको कहता हूँ जब भी आपको मौका देखना है तो मौका देखना है, छोटे टाइम फ्रेम वाइज देखना है, मोमेंटम है नहीं है, पॉजिटिविटी है नहीं है, और स्टॉप लॉसेज अपने टाइट रखने हैं। आप देखिए उसी तरीके की सिचुएशन और करेक्शन पूरी की पूरी देखिए वॉल्यूम गायब है। उसी तरीके की सिचुएशन मैं आपके सामने फिर से चार्ट रखूंगा मंथली वाला, और आप रिलेट करना। मैं लॉक चार्ट यहाँ से हटा के देखिए, लॉक चार्ट आप लगा सकते हो, लॉक चार्ट हटा सकते हो। देखिए तो अभी अगर आप देखो तसल्ली से, तो जब एक रैली आई कोविड के बाद वाली, तो क्या आपको कोई मेजर करेक्शन दिखा बड़े टाइम फ्रेम पे? छोटे छोटे अगर आप हॉल्ट्स देखोगे यहाँ पे इन बिटवीन इधर कुछ हॉल्ट्स दिखे हैं, लेकिन कोई मेजर करेक्शन दिखा अच्छा खासा नहीं दिखा। ये स्टॉक का लो पॉइंट था देखिए ढाई सौ के आसपास, हाई पॉइंट था देखिए ऑलमोस्ट सेवन फिफ्टीन हंड्रेड समथिंग का। अब ये मेजर करेक्शन चल रहा है और फिर उम्मीद करेंगे अगली रैली की। तो एक मेजर, एक अच्छे स्टॉक में एक मेजर करेक्शन जब चल रहा है देखिए गायब वॉल्यूम के साथ, तो उम्मीद होती है कि रैली आए। अगर आप पिछली बार की रैली को देखो फिर करेक्शन को देखो, तो ये रैली है, ये एक मेजर करेक्शन है जो इसमें कोविड भी आ गया, फिर एक मेजर रैली, फिर एक मेजर करेक्शन, और फिर उम्मीद होगी कि आगे। अब वो पिछले देखिए दो साल से ये करेक्शन और अब एक पॉजिटिविटी इस स्टॉक से लगाई जा सकती है। क्या है? बजाज इलेक्ट्रिकल। तो चलिए वीकली चार्ट में देख लेते हैं किस तरीके की सिचुएशन है। डेली चार्ट में देखते हैं कि भाई साइकिल स्टार्ट हुई है नहीं हुई। तो ये स्टॉक आज से नहीं, पिछले कुछ टाइम से हम इसको ट्रैक कर रहे हैं, अक्टूबर नवंबर के टाइम से भी, बट वो जो मूव है वो अभी भी नहीं आया। मैं कहूँगा वो जो मूव है जिसकी उम्मीद यहाँ पे लगाई जा रही थी वो अभी भी नहीं आया। लेकिन हाँ, अब जाके यहाँ पे चीज़ें पार हुई, एक पॉजिटिविटी की दरकार हुई है। और डीप स्टॉप लॉस हमारे पास जैसे लास्ट टाइम पे ये लेवल अवेलेबल था, एक नया लो हमारे पास अवेलेबल है डीप स्टॉप लॉसेस का। ये देखिए ये हायर लोज बनते जा रहे हैं और फिलहाल मैं कहूँगा कि जल्दी से जैसे इस लेवल पे कंसोलिडेशन दिखा है, आज ब्रेकआउट भी यहाँ पे हुआ है इस लेवल के लिए, बढ़िया ब्रेकआउट, लेकिन अभी भी नज़दीक है। जब हम बड़े टाइम फ्रेम्स की बात करते हैं ना, मंथली, वीकली, डेली की, तो मैं आपको बार बार कहता हूँ कि वीकली पे 200 SMA के आसपास बेस बना रहा हो या वीकली पे करेक्शन दिख रही हो, लेकिन जब एंट्री की बात आती है तो हमारे लिए डेली टाइम फ्रेम पिक्चर में आता है। और डेली टाइम फ्रेम में मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि ना सबसे सेफ टाइम होता है ना कि जो प्राइस है वो इसी जोन में रहे, मतलब जो ट्वेंटी EMA के आसपास, टू हंड्रेड SMA के आसपास जोन में रहे प्राइस। जब प्राइस दूर निकल जाता है, बहुत दूर, मतलब अगर मान के चलो प्राइस यहाँ पे निकल जाए डेली टाइम फ्रेम पे, तो फिर वो आउट ऑफ कवरेज एरिया हो जाता है, तो थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा लगता है। क्योंकि यहाँ पे अगर इस जोन में होता है तो हमारे पास अगर डीप स्टॉप लॉस अगर हम लेके चले तब भी वो अफोर्डेबल ब्रैकेट में आता है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें ज़रूर हैं, लेकिन रिस्क मैनेजमेंट की हम अक्सर बात करते हैं कि रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट। अगर आप Stock Market में लंबे टाइम तक बने रहना चाहते हो तो risk management is the key, क्योंकि कैपिटल को सेव करना सबसे पहली प्रायोरिटी। वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको बहुत कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। और तनेजा एयरस्पेस का पुराना वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देंगे, ऊपर आई बटन पे जाके देख लो। और ये वो उसका सैंपल आपको इसलिए दिखाया गया क्योंकि बजाज इलेक्ट्रिकल भी कुछ उसी तरीके की बड़े टाइम फ्रेम की करेक्शन दिखा रहा है। और वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते रहें। और आपको अगर कोई स्टॉक नजर आता है कि हाँ यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया भी कि डेली टाइम फ्रेम में ज़्यादा दूरी नहीं होनी चाहिए, तो कमेंट के थ्रू बताते रहे, उनको भी कवर करने की कोशिश करेंगे वीडियोज़ में। And thank you, thank you for watching the video.